तो आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Drona Academy Chakarpur kanpur में। जैसा कि पिछली क्लास में हमने पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में पढ़ा था और हमने छह पंचवर्षीय योजनाएँ पढ़ ली थी। इस क्लास में हम आगे की तीन पंचवर्षीय योजनाएँ, सातवीं, आठवीं और नवीं पंचवर्षीय योजना पढ़ेंगे। क्लियर? फिर से आपको बता दें, किसी भी पंचवर्षीय योजना के बारे में पढ़ने के लिए चार चीजें क्लियर होनी चाहिए। पहली, उस पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था। दूसरा, उसका मॉडल क्या था। तीसरा, उसमें हमने क्या उद्देश्य निर्धारित किया। और चौथा, इस पंचवर्षीय योजना से हमें क्या प्राप्त हुआ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सातवीं पंचवर्षीय योजना की। किसकी बात करेंगे? सातवीं पंचवर्षीय योजना की। तो इस पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल 1985 से 1990 तक था। जैसा कि आप सभी को पता है, पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल 1 अप्रैल से आगे 31 मार्च तक चलता है। अब बात करेंगे इस पंचवर्षीय योजना का मॉडल। इस पंचवर्षीय योजना का जो मॉडल था वो जॉन डब्ल्यू मिलर के मॉडल पर आधारित था। क्लियर है? किसके मॉडल पर आधारित था? जॉन डब्ल्यू मिलर के मॉडल पर आधारित था। इस पंचवर्षीय योजना में हमने जो लक्ष्य निर्धारित किया, उस लक्ष्य में हमने उत्पादकता को बढ़ावा देने के साथ-साथ रोजगार के अवसर में वृद्धि करने की बात की। किसकी बात की? उत्पादकता को बढ़ावा देना तथा रोजगार के अवसर में वृद्धि करने की बात की गई। क्लियर है पॉइंट? अब एक पॉइंट याद रखना है हमें, इस पंचवर्षीय योजना में एक नारा दिया गया, भोजन काम और उत्पाद का नारा। किसका नारा दिया गया? भोजन काम और उत्पाद का नारा। इस नारे से हमें एक और योजना याद आई, काम के बदले अनाज योजना। कौन सी योजना? काम के बदले अनाज योजना। और वो किस पंचवर्षीय योजना में आई थी? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में। भोजन काम और उत्पाद का नारा किस पंचवर्षीय योजना में आया? तो सातवीं पंचवर्षीय योजना में आया। अब हम बात करेंगे इस पंचवर्षीय योजना में हमने क्या-क्या लक्ष्य निर्धारित किए थे और उसके बाद हमें क्या-क्या प्राप्त हुआ। तो सबसे पहले बात करें, इस पंचवर्षीय योजना में निजी क्षेत्र को सार्वजनिक क्षेत्र की अपेक्षा वरीयता दी गई। अब दो पॉइंट निकल कर आए, निजी क्षेत्र और दूसरा आया सार्वजनिक क्षेत्र। निजी क्षेत्र किसी भी निजी स्वामित्व वाली कंपनी और सार्वजनिक क्षेत्र में सरकार के सहयोग से चलने वाली। उदाहरण के तौर पर आप रिलायंस इंडस्ट्री की बात करें तो ये निजी क्षेत्र से संबंधित है, जबकि आप भारत पेट्रोलियम, हिंदुस्तान पेट्रोलियम या इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जैसे किसी भी संस्था की बात करें तो वो आपके सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है। क्लियर है ना? निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र। मोटा-मोटा याद रखो, सरकार के स्वामित्व वाली जो कंपनियाँ हैं वो क्या हैं? सार्वजनिक क्षेत्र।
अब आगे बात करेंगे, इस पंचवर्षीय योजना में हमने एक, एक योजना प्रारंभ की जिसे नाम दिया हमने जवाहर रोजगार योजना। कौन सी योजना? जवाहर रोजगार योजना। किस वर्ष आई? तो उन्नीस सौ नवासी में। तो पूछा जाए जवाहर रोजगार योजना किस पंचवर्षीय योजना की देन है? तो सातवीं पंचवर्षीय योजना की। आगे बात करें, 1986 में डाक विभाग ने स्पीड पोस्ट व्यवस्था प्रारंभ की। जैसा कि आप स्पीड पोस्ट व्यवस्था से आप सभी परिचित हैं, इसलिए पूछा जाए डाक विभाग ने स्पीड पोस्ट व्यवस्था कब प्रारंभ की थी? तो 1986 में। इसके अलावा हमारे इस पंचवर्षीय योजना में 1988 में 12 अप्रैल को सेबी की स्थापना की गई। किसकी स्थापना की गई? सेबी की। सेबी का फुल फॉर्म क्या है? Security and exchange board of India. अभी इसकी बात हम नीचे करेंगे, ठीक। आगे बात की जाए इसमें और क्या हुआ, तो एक प्रोफेसर थे, प्रोफेसर राजकृष्णा, इन्होंने इस पंचवर्षीय योजना में हिंदू वृद्धि दर का वर्णन किया। ये है क्या? तो हिंदू वृद्धि दर का संबंध राष्ट्रीय आय से है। किससे है? राष्ट्रीय आय से है। क्लियर है पॉइंट? अब आगे हम बात करेंगे, एक पॉइंट हमें यहां से मिला राष्ट्रीय आय। क्या मिला? राष्ट्रीय आय। तो हम बात करेंगे राष्ट्रीय आय के बारे में। राष्ट्रीय आय की बात की जाए तो राष्ट्रीय आय राष्ट्र की एक वर्ष में आर्थिक क्रियाकलापों से जो वृद्धि हुई है या जो हमें मौद्रिक योग प्राप्त हुआ है उसी को हम राष्ट्रीय आय के रूप में जानते हैं। ठीक है, राष्ट्रीय आय की गणना सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने की थी। किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। इन्होंने क्या किया था? तो इन्होंने धन के बहिर्गमन का सिद्धांत दिया था, जिसे निकासी का सिद्धांत या ड्रेन थ्योरी के नाम से जानते हो आप। तो पूछा जाए कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना सबसे पहले किसने की थी? तो दादा भाई नौरोजी ने। क्या दिया था? तो इन्होंने धन के बहिर्गमन का सिद्धांत दिया था या धन निकासी का सिद्धांत दिया था। आगे बात करें, वर्तमान में भारत में राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? तो वर्तमान में भारत में राष्ट्रीय आय की गणना केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, जिसको आप सीएसओ स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन है ये, इसके द्वारा की जाती है। क्लियर है? तो वर्तमान में कौन करता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापित हुआ था और सबसे पहली बार किसने किया? तो दादा भाई नौरोजी ने। आगे अब एक पॉइंट आया था सेबी। क्या आया था? सेबी। अब हम बात करेंगे सेबी की। तो सेबी का फुल फॉर्म है security and exchange board of India. क्या नाम है? Security and exchange board of India या भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। क्लियर है? मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। ऐसे कोई भी संगठन या अधिकतर बैंकों का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? मुंबई।
अब आगे बात करें कि विकास लक्ष्य क्या निर्धारित था, तो पाँच परसेंट और वास्तविक विकास दर क्या मिली, पाँच दशमलव सात परसेंट। इस प्रकार हम कह सकते हैं यह पंचवर्षीय योजना एक सफल पंचवर्षीय योजना थी। कैसी थी? तो यह एक सफल पंचवर्षीय योजना थी। अब आगे हम इस पंचवर्षीय योजना को फिर से जल्दी जल्दी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें, सबसे पहले हम बात करें कि इस पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था, तो इस पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल 1985 से 1990 तक था। क्लियर है ना? फिर पूछा जाए किसके मॉडल पर आधारित थी, तो जॉन डब्ल्यू मिलर के मॉडल पर आधारित थी। क्या उद्देश्य था? तो उत्पादकता को बढ़ाना तथा रोजगार की वृद्धि में क्या करना, अवसर में वृद्धि करना। आगे क्या करें, तो हमने इसमें एक नारा दिया था, भोजन, काम और उत्पाद का नारा। और क्या हुआ, तो निजी क्षेत्र की अपेक्षा सार्व सॉरी सार्वजनिक क्षेत्र की अपेक्षा निजी क्षेत्र को बढ़ावा दिया गया। डाक ने स्पीड पोस्ट व्यवस्था लागू की गई, जवाहर रोजगार योजना चलाई गई, 1988 में सेबी की स्थापना की गई और हिंदू वृद्धि दर शब्द प्रयोग किया गया, जिसका संबंध किससे है, तो इसका संबंध राष्ट्रीय आय से है। किससे है? तो राष्ट्रीय आय से है। आगे बात करें, राष्ट्रीय आय की गणना सबसे पहले किसने की, तो दादा भाई नौरोजी ने। और दादा भाई नौरोजी को भारत का वयोवृद्ध पुरुष कहा जाता है या great gold old man of India कहा जाता है। क्लियर क्लियर है ना? इन्होंने क्या किया, तो इन्होंने धन के बहिर्गमन या निकासी का सिद्धांत दिया। वर्तमान में आपकी राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है, तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है। सेबी का फुल फॉर्म क्या है? Security and exchange board of India. इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। ये कैसी पंचवर्षीय योजना थी? तो यह एक सफल पंचवर्षीय योजना थी। अब हम बात करेंगे सातवीं आठवीं पंचवर्षीय योजना करते हैं आठवीं पंचवर्षीय योजना की। पर आठवीं पंचवर्षीय योजना से पहले हमें योजना अवकाश के बारे में पढ़ना है। क्लियर है? जैसा कि आपको पता है, सातवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल 1985 से 1990 तक था, किंतु आठवीं पंचवर्षीय योजना प्रारंभ करने से पहले कुछ ऐसी दिक्कतें आईं जिसके कारण हमें बीच में दो वर्ष के लिए योजना अवकाश करना पड़ा। तो सबसे पहले बात करेंगे योजना अवकाश कब से कब तक चला और इसके करने के क्या कारण थे, और तीसरा कि इस बीच में या इस समय के दौरान भारत को क्या-क्या उपलब्धियां मिली। तो सबसे पहले बात करें योजना अवकाश के कार्यकाल की, तो योजना अवकाश का कार्यकाल 1990 से उन्नीस सौ बानवे तक था। तो पूछा जाए पहला योजना अवकाश कब किया गया था, तो आप सभी को पता है तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद क्या किया गया था, योजना अवकाश। याद रखने का तरीका बताया था, किसी भी व्यक्ति का चौथा कब होगा, जब वो समाप्त हुआ होगा, यानी चौथी पंचवर्षीय योजना से पहले क्या हुआ था, तो वो समाप्त हुआ था, यानी पहली बार योजना अवकाश किया गया। दूसरी बार योजना अवकाश कब किया गया, तो सातवीं पंचवर्षीय योजना के बाद, और कब, तो 1990 से उन्नीस सौ बानवे तक। अब हम बात करेंगे कि क्यों करना पड़ा, तो बता दें 1 अप्रैल 1990 से 31 मार्च उन्नीस सौ बानवे तक राजनीतिक अस्थिरता तथा आर्थिक संकट के समय एक वर्षीय योजनाएं चलाई गई थी। अब आपको दोस्तों बता दें 1990 से उन्नीस सौ बानवे के बीच का समय भारत की राजनीति में अस्थिरता का एक महत्वपूर्ण साल था, क्योंकि आप सभी को पता है 1990 में तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या हुई। उसके बाद इसी वर्ष भारत को दो और नए प्रधानमंत्री मिले। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे का दौर भारत की राजनीति में अस्थिरता का दौर था। दूसरी बात, फिर हम आगे बात करेंगे आर्थिक संकट के कारण एक वर्षीय योजना बनाई। तो आपको बता दें कि भारत में वित्तीय अस्थिरता बढ़ी थी, जिसके कारण हमें उन्नीस सौ इक्यानवे में एक बार पुनः मुद्रा का अवमूल्यन करना पड़ा। तो पूछा जाए कि योजना अवकाश के क्या कारण थे, तो क्या कारण थे, राजनीतिक अस्थिरता और आर्थिक संकट। अब आगे बात बताएं हमें इससे क्या-क्या प्राप्त हुआ, तो आपको बता दें कि हमने 1990 में लघु विकास के लिए सिडबी की स्थापना की। अब सिडबी क्या है, तो सिडबी के बारे में आगे पढ़ेंगे। आप देख सकते हैं SIDBI small industries development bank of India. अब इसके बारे में भी हम नीचे पढ़ेंगे। फिर इसके बाद भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे में ही आर्थिक सुधार के लिए उदारीकरण, निजीकरण तथा वैश्विकरण की घोषणा की। इसे आप एलपीजी मॉडल बोलते हो। क्लियर है? अब अभी पहले बता चुके हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत ने एक बार फिर से मुद्रा का अवमूल्यन किया। क्वेश्चन अब एक और यहाँ से पॉइंट क्लिक करेगा कि भारत ने अभी तक कितने बार मुद्रा का अवमूल्यन किया है, तो आपको बता चुके हैं भारत ने अभी तक तीन बार मुद्रा का अवमूल्यन किया है। तो क्वेश्चन बनेगा कब कब, तो उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ छाछठ में और तीसरा उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो आपको यहाँ से क्वेश्चन मिला भारत ने मुद्रा का अवमूल्यन कितने बार किया है, तो तीन बार किया है। कब कब, उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ निन्यानवे में और उन्नीस सौ इक्यानवे में। अब आगे हम बात करेंगे, एक शब्द आया था सिडबी। तो सिडबी के लिए हम एक बात करेंगे, सिडबी का फुल फॉर्म क्या है, सिडबी का मुख्यालय क्या है और हमको क्या-क्या उपलब्धियां मिली। तो सिडबी का फुल फॉर्म है small industries development bank of India. पूछा जाए सिडबी का फुल फॉर्म तो small industries development bank of India, और इसका मुख्यालय जो है वो आपके लखनऊ में है। याद रखना है, सिडबी का मुख्यालय कहाँ पर है? लखनऊ में। इसके अलावा बता दें कि जब भारत में राजनीतिक अस्थिरता आई उस समय देश के वित्त मंत्री मनमोहन सिंह थे। जैसा आप सभी को पता है, आप काफ़ी दिन से सुनते चले आ रहे हैं कि देश को एक बड़े आर्थिक संकट से उभारने का पूरा श्रेय मनमोहन सिंह को जाता है। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत के वित्त मंत्री मनमोहन सिंह थे। अब एक क्वेश्चन और कभी-कभी माइंड में क्लिक करता है, क्या मनमोहन सिंह कभी आरबीआई के गवर्नर रहे हैं? तो यस, डॉक्टर मनमोहन सिंह भारत के वित्त मंत्री के साथ-साथ आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं। और उनका कार्यकाल कब था? इंदिरा जी के कार्यकाल के दौरान उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ पचासी तक ये भारत के आरबीआई गवर्नर रहे हैं। क्लियर है? तो क्या-क्या ये भारत के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं और क्या रहे हैं? तो भारत में वित्त मंत्री के पद पर रह चुके हैं और आरबीआई के गवर्नर पद पर भी रह चुके हैं। आगे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जब उन्नीस सौ इक्यानवे में पीवी नरसिम्हा राव की सरकार बनी तो इन्होंने एक योजना चलाई लुक ईस्ट पॉलिसी, यानी पूर्वोत्तर की ओर देखो। तो भारत की जो सेवन सिस्टर्स हैं या जो भारत के पूर्वोत्तर राज्य हैं उनकी तरफ जो आर्थिक गतिविधियां सबसे पहले किस व्यक्ति ने बढ़ाई थी? तो पीवी नरसिम्हा राव। या आपसे पूछा जाए लुक ईस्ट पॉलिसी किस प्रधानमंत्री से संबंधित है? तो पीवी नरसिम्हा राव। ये भारत के प्रधानमंत्री कब थे? तो उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान। अब हमें तीन शब्द मिले थे, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। तो उदारीकरण तो एक शब्द आप आया उदारीकरण, और आप बचपन से सुनते चले आ रहे हो कि वो उनका दिल बड़ा उदार है या वो बड़े उदार है। तो उदार मतलब कि कोई भी व्यक्ति कोई अच्छा काम करे तो सबसे पहले जब कोई सरकार उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए या आर्थिक क्रियाकलापों को बढ़ावा देने के लिए अपने नियमों में कोई कमी करती है, ऐसी नीति क्या कहलाती है? उदारीकरण की नीति कहलाती है। इसका एक ही फायदा है कि जब आप अपने नियमों में कमी लाओगे और कुछ ढील दोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन मिलेगा। दूसरा निजीकरण, आप सभी को पता है निजीकरण मतलब कि प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देना। इस, इस काल में क्या किया गया कि कुछ निजी क्षेत्र की कंपनियों को जोड़ा गया तथा जो सार्वजनिक क्षेत्र के कुछ उपक्रम थे उनको निजी हाथों में हस्तांतरित किया गया एफडीआई को बढ़ावा देने के लिए। तीसरा है वैश्वीकरण। वैश्वीकरण वो शब्द है या वो स्थिति है जब कोई भी व्यक्ति अपनी अर्थव्यवस्था को किसी अन्य देश की अर्थव्यवस्था के साथ बराबर से खड़ा करता है, ऐसी स्थिति क्या कहलाती है? वैश्वीकरण। तो तीन चीजें मिली, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। कब आई? तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में। वित्त मंत्री कौन था? मनमोहन सिंह। अब एक बार जल्दी फिर से हम योजना अवकाश के बारे में पढ़ेंगे, क्लियर है ना?
योजना अवकाश के बारे में पढ़ने के लिए हम देखेंगे कि क्या-क्या किया हमने। तो सबसे पहले हमने किया कि लघु उद्योग के विकास के लिए सिडबी की स्थापना की और क्या किया, तो हमने उदारीकरण, निजीकरण तथा वैश्वीकरण की नीति अपनाई तथा मुद्रा का अवमूल्यन किया। याद रहेगा आपको, मुद्रा का अवमूल्यन किस वर्ष किया गया, उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो ये आपका था योजना अवकाश। अब हम बात करेंगे आठवीं पंचवर्षीय योजना की। करेंगे आठवीं पंचवर्षीय योजना की। तो जैसा कि आपको बता दें, आठवीं पंचवर्षीय योजना भारत में उदारीकरण, निजीकरण व वैश्वीकरण के बाद प्रारंभ होने वाली पहली पंचवर्षीय योजना थी। तो फिर से वही पॉइंट कि किसी भी पंचवर्षीय योजना के बारे में पढ़ने के लिए कम से कम चार पॉइंट्स क्लियर होने चाहिए। पहला कौन सा, पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था। दूसरा, पंचवर्षीय योजना का मॉडल किस पर आधारित था। तीसरा, कि उस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था। और चौथा, उस पंचवर्षीय योजना से हमें क्या-क्या प्राप्त हुआ। तो हम बात करेंगे आठवीं पंचवर्षीय योजना की। तो आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल जो था वो उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक था। एक पॉइंट आपको क्लियर करा दें, आठवीं पंचवर्षीय योजना से पहले भारत ने दूसरी बार योजना अवकाश किया था, जिसका कार्यकाल 1990 से बानवे तक था। ठीक, तो आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था, तो आपका था उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक। अब हम बात करेंगे कि आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो मॉडल था वो एक बार फिर से जॉन डब्ल्यू मिलर के मॉडल पर आधारित था। जैसा कि आपको पता है, सातवीं पंचवर्षीय योजना का मॉडल भी क्या था, जॉन डब्ल्यू मिलर के मॉडल पर था। इसके साथ ही इसे राव और मनमोहन का मॉडल भी कहा जाता है। क्या? बीपी नरसिम्हा राव और डॉक्टर मनमोहन सिंह, मोहन सिंह। तो पूछा जाए कि राव और मॉडल के राव और मनमोहन के मॉडल पर कौन सी पंचवर्षीय योजना आपकी थी, तो आपकी कौन सी थी, आठवीं पंचवर्षीय योजना थी। अब हम बात करें इस पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य उद्देश्य था वो मानव संसाधन का विकास करना। क्लियर है ना? अब मानव संसाधन के विकास में क्या कहेंगे, रोजगार है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है आदि जो क्षेत्र थे उनको प्राथमिकता दी गई। तो पूछा जाए किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य मानव संसाधन का विकास करना था, तो आप किस पे टिक करोगे, आठवीं पंचवर्षीय योजना के। अब हम बात करेंगे कि हमने इस पंचवर्षीय योजना में क्या लक्ष्य निर्धारित किया, क्या प्राप्ति हुई तथा और भी क्या इंपॉर्टेंस थे। तो हम आपको बता दें कि इस पंचवर्षीय योजना में जो वृद्धि दर थी वो निर्धारित की गई 5.6 परसेंट और जो हमें प्राप्त हुआ वो था 6.8 परसेंट। इससे ये सिद्ध हो गया कि आठवीं पंचवर्षीय योजना भारत की एक सफल पंचवर्षीय योजना थी। क्लियर है ना? क्योंकि हमें जो प्राप्ति हुई है वो निर्धारित वृद्धि दर से क्या हुई है, ज़्यादा प्राप्त हुई है। तो पूछा जाए आठवीं पंचवर्षीय योजना कैसी पंचवर्षीय योजना थी, तो आपकी एक सफल पंचवर्षीय योजना थी। अब हम देखेंगे इस पंचवर्षीय योजना से हमें क्या-क्या प्राप्त हुआ। तो आपको बता दें इस पंचवर्षीय योजना के दौरान प्रधानमंत्री रोजगार योजना प्रारंभ की गई। क्लियर है ना? और वो कब प्रारंभ की गई? उन्नीस सौ तिरानवे में। और क्या हुआ तो राष्ट्रीय महिला कोष की स्थापना हुई, वो भी किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ तिरानवे में। एक पॉइंट और यहाँ पे हमें याद रखना है, उन्नीस सौ तिरानवे में ही भारत मानवाधिकार आयोग का ह्यूमन राइट कमीशन जो है उसका भी सदस्य बना था। क्लियर है? या उसने अपने यहाँ मान, मानवाधिकार आयोग की स्थापना की थी। अब एक, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट हमें याद रखना है, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को भारत डब्ल्यूटीओ का सदस्य बना। अब एक शब्द आया डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूटीओ क्या है और सदस्य बनने का कारण बताया कि यह वैश्वीकरण के बाद पहली पंचवर्षीय योजना थी। इसका मतलब हम विश्व स्तर पर या विश्व के सापेक्ष में अपनी स्थितियों को स्पष्ट कर रहे थे। डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन या विश्व व्यापार संगठन, और जो इसका मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। ठीक है ना? तो आपसे पूछा जाए कि किस पंचवर्षीय योजना में डब्ल्यूटीओ का सदस्य भारत बना, तो आठवीं पंचवर्षीय योजना में। डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, और मुख्यालय कहाँ है? आपका जिनेवा में। इसके साथ ही इस पंचवर्षीय योजना में एक और लक्ष्य निर्धारित किया गया और बताया गया कि इस पंचवर्षीय योजना में मैला ढोने की प्रथा को पूर्णतः समाप्त किया जाएगा। जैसे आप सबको पता है कि भारत में सर पर मैला ढोने की जो प्रथा है वो कहीं-कहीं आज भी चल रही है, जबकि इसको समाप्त करने के लिए जो हमने उद्देश्य निर्धारित किया था वो आठवीं पंचवर्षीय योजना में निर्धारित किया था। इसके अलावा उन्नीस पंद्रह वर्ष से पैंतीस वर्ष की आयु के लोगों को प्रारंभिक स्तर पर शिक्षा प्रदान करने के लिए या साक्षर बनाने के लिए कार्यक्रम चलाया गया और इसे नाम दिया गया प्रौढ़ शिक्षा अभियान। ठीक है, तो वो भी किस पंचवर्षीय योजना में चलाया गया? आठवीं पंचवर्षीय योजना में। और जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आठवीं पंचवर्षीय योजना भारत की बारह पंचवर्षीय योजनाओं में से सबसे सफल पंचवर्षीय योजना थी। तो याद रहेगा कि भारत की कौन सी पंचवर्षीय योजना सबसे सफल पंचवर्षीय योजना थी, तो आठवीं पंचवर्षीय योजना। अब हम एक बार फिर से एक बार फिर से सभी क्वेश्चन का एक बार रिवीजन करेंगे और देखेंगे कि कितने भी पॉइंट्स हमारे लिए बने हैं और हमें कितना याद है। तो जल्दी जल्दी बात करेंगे। पूछा जाए किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य मानव संसाधन का विकास करना था, तो आठवीं पंचवर्षीय योजना। आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक? नब्बे से सत्तानवे तक। क्या यह एक सफल पंचवर्षीय योजना थी? हाँ जी, ये कैसी थी? सफल पंचवर्षीय योजना थी। आगे हम बात करेंगे क्या हमें इसमें क्या क्या प्राप्त हुआ? तो प्रधानमंत्री रोजगार योजना, पूछा जाए प्रधानमंत्री रोजगार योजना कब प्रारंभ हुई? उन्नीस सौ तिरानवे में। राष्ट्रीय महिला कोष की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरानवे में। या भारत डब्ल्यूटीओ का सदस्य कब बना? उन्नीस सौ पंचानवे में। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में। या डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म क्या है? World trade organisation. इसके अलावा क्या था? तो मैला ढोने की प्रथा किसमें प्रारंभ समाप्त करने की बात की गई? तो आठवीं पंचवर्षीय योजना में। प्रौढ़ शिक्षा अभियान कब चलाया गया? आठवीं पंचवर्षीय योजना में। और ये भारत की कैसी पंचवर्षीय योजना थी? तो यह भारत की सबसे सफल पंचवर्षीय योजना थी। तो ये बात हो गई आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना की। अब हम आगे पढ़ेंगे नवीं पंचवर्षीय योजना।